असलाम नोगी वैंट्स आज आमारे लेक्ट्छर कुछ बेसिक इंस्ट्शन पे कंपराइस करता है जो कि शिफ्ट रॉटेट इंस्ट्शन हैं सबसे पहले हम देखेंगे लॉजिकल शिफ्ट राइट फिर अरिथमेटिक शिफ्ट राइट लॉजिकल शिफ्ट लेफ्ट रॉ यह जितनी instructions आपने अब तक सीखी हैं इन instructions के through हम एक register के contents को processor के अंदर मौझूद किसी दूसरे register में shift करेंगे without using move instructions तो it will be fun for us to learn all this यह वो code है जो के आपको बताएगा कि यह main instructions किस तरह से काम करती है असल स्टार्ट main के अंदर ही हम देखेंगे क्या हो रहा है सबसे पहले मैं move command के through lower 16 bits of R0 में ABCD hexadecimal number store करवाता हूं उसके बाद move top command से 7000 hexadecimal का number इसमें shift करवाता हूं और फिर load register instruction के through मैं 32 bit का एक hexadecimal number equal to operator के साथ जोके address को indicate करता है या address के तौर पर मैं 32 bits को R1 में store करवाता हूं तो यानि यह तीनों instructions में से पहली दो instructions लिख दें या एक यह R1 लिख दें दोनों equivalent हैं तो LSR LSR actually instruction का नाम है और S आगे जो लिखा हुआ है वो अचली इसकी एक extension है जो के इसलिए लिखी जाती है ताकि आप flags को update कर सेके जो के carry, overflow, negative इस तरह के flags है इन सब को update करने के लिए S का sign S का symbol लिखा जाता है तो यानि इस operation के दौरान अगर आपका destination register अगर negative हो जाए तो आपका negative यानि end flag update हो जाएगा अगर आपकी इस addition हो रही है या rotation का operation हो रहा है तो अगर कोई carry आ रहा है कोई एक bit है जो के शिफ्टिंग के दौरान अगर एक bit delete हो रही है तो वो carry flag में जाती है तो carry flag को update करने के लिए भी S का digital graph लिख देते हैं तो carry flag update हो जाएगा अगर एक bit delete हो रही है shifting के दौरान इसी तरह अगर एक number zero हो रहा है let's suppose आप shifting करवा रहे हैं two की और shifting by right करवाते है shift by right का मतलब है division by two तो अगर आप division by two करवाते हैं तो इसका मतलब यह है कि एक बार अगर division by two करवाएंगे तो वो one हो जाएगा दोबारा अगर division by two करवाते है तो वो zero हो जाएगा तो इस case में आपका zero flag जो के z flag होता है वो update हो जाएगा वो one हो जाएगा तो अगर आप यह करवाना चाहते हैं तो आपको जरूरी है कि एस का सिंबल आप अपनी इंस्रक्शन के आगे लिखते हैं मैंने यहां थियातन सब के आगे लिखते हैं ताके हम फ्लैग्स किस तरह से अपडेट रुटे हैं वो देख सकें तो बात करते हैं लॉजिकल शिफ्ट राइट पर जैसे इसके नाम से जाहर है कि यह लॉजिकली आपकी इंस्रक्शन को शिफ्ट राइट करता है यानि क्या मतलब हुआ कि shift right का मतलब है division by two यानि आपका पूरे का पूरा number एक एक bit towards right shift हो जाएगा अगर आप logical shift right by one bit कर रहे हैं तो लेकिन यहाँ पर होता ही है कि यह destination register है यह वो register है जिसके contents को आपने shift करना है और यह वो register है actually जिसकी lower byte आपने use करनी है और उसमें जो भी number लिखा हुआ है उतनी bits से आपने इस register में shifting करनी है हम देखते हैं कि R1 के contents है क्या R1 है यहाँ पर R1 के contents है यह और इसकी lower byte है 14 14 को आप decimal में convert करें तो यह बनता है 20 यानि इस instruction का मतलब यह हुआ कि R0 के contents को shift right करो by 20 bits और store कर दो R2 में इसी तरह arithmetic shift right arithmetic shift right actually आपको पता है अगर एक negative number को shift right करते हैं devian by 2 करते हैं तो उसकी sign bit copy होनी चाहिए like आप अगर minus 8 को divide by 2 करते हैं तो उसका result minus 4 होना चाहिए तो वो minus 4 की integrity बर करार रखने के लिए आपको एक्चली arithmetic shift right instruction यूज करना पड़ी कि बाज वकात आपको चाहिए होगा कि negative number को devian by 2 करवानी है बाज वकात आपको चाहिए होगा कि simply आपके पास जो number है वो unsigned है उसकी basic MSB1 ही हो वो negative number को ही represent कर रहा हो sign domain में लेकिन आप चाह रहे हों कि सिर्फ उसकी logical value जो कि उसकी unsigned value है उसको devian by 2 करवाए तो उस सूरत में आप logical shift right यूज करेंगे और अगर आप sign numbers consider करें तो आप arithmetic shift right use करेंगे इसको हम debugging देखेंगे मजी इसके इसका result आ 3 में store हो logical shift left logical shift left में कोई arithmetic वाली जीज required ही नहीं है क्योंके multiplication by 2 है अगर आप minus 8 को multiply करवाएं 2 से तो minus 16 आता है और दोनों cases में चुँके MSB की बजाए LSB पर zeros add हो रहे हैं यानि इसमें होता ही है कि जिस side पर आप shifting कर रहे हैं उससे opposite side पर कुछ bits का hazard पैदा हो जाए यानि क्या है कि अगर आप arithmetic यह logical shift left कर रहे हैं तो आपकी जो start वाली bits होंगी let's suppose आपके पास जो number था मैं उसको अगर binary में लिखूँ वो था 00001010 यह आपके पास number था और इसको आपने shift किया logical shift left तो logical shift left by two by two bits कर लेते हैं चलें by two bits कर लेते हैं तो पहली यह पहली दो bits उड़ जाएंगी और यह बाकी की छे bits हैं actually as it is copy हो जाएंगी MSB पर 0010 और 10 अब आखरी दो bits क्या होंगी actually वो हमेशा 0 होंगी logical shift left के case में और इनके case में अगर यही number हो आपके पास let's suppose number हम लेते हैं कुछ इस तरह का arithmetic logic arithmetic shift right है तो हम number लेते हैं 1011 0011 इसको अगर हम arithmetic shift right करें by 2 bits तो इस case में यह पूरे का पूरा number towards right shift होगा by 2 bits यह 2 bits delete हो जाएंगी और यह बाकी की 6 bits LSBs पर आ जाएंगी और जो MSB आएगी actually वो क्या होगी यह वाली bit copy हो जाएगी twice यह लिखा जाएगा one one और आगे यह six binary numbers यह आपका इसका result होगा और इसका result simple है वो मैं नहीं लिख रहा अब आज है rotate right s पर rotate right s actually यह करेगा कि यह आपके पूरे के पूरे number को इस तरह से rotate करेगा कि shifting logical shift right का operation और rotation का operation एक साथ होंगे यह लाजिकल shift right का मतलग यह कि आपका जो number है actually वो towards right shift होगा यह दिविगन बाई two होगी और इसके साथ साथ जो bits आपकी LSB साइट से divide हो रही है डिलीट हो रही है वो actually MSB पर appear होना शुरू हो जाएगी यहां पर आपने देखा इन दोनों cases में यहां पर यह दो bits आपने extra खुद से डाली depending on the instruction type और यहां पर यह दो bits आपने खुद डाली क्योंके depending on the instruction type यहां पर आपने 0s append किये खुद से यहां पर आपने 1s append किये खुद से लेकिन यहां पर rotate right में आपकी जो यहां से 2 bits उड़ी है इस जगह से यह वली 2 bits यह वली 2 bits यह उठके यहां आ जाएगी MSB पर तो इस तरह से rotate right का operation है वो logical shift right या बाकी जितनी भी इंसक्शन से different है फिर बात आती है rotate right extended की rotate right extended में actually आपका जो shift का rate है यानि कितनी बार आपने shift करना है कितनी बार rotate करना है वो predefined होता है जो के by one bit होता है इसमें होता ही है कि rotate right के अंदर या logical shift left, arithmetic shift right, logical shift right in sub में अगर आपकर में SS डाल देते हैं तो आपका carry flag update होता है यानि जो भी आपने value जो भी bit आपने delete की होती है वो actually carry bit में चली जाती है तो rotate right extended में आपकी जो carry bit है उसकी value उस जगा पर insert कर दी जाती है जहां पर actually आपने नई bit insert करनी होती है और जो bit आपने delete की होती है वो carry bit में चली जाती है तो एक extra bit carry carry की extra bit involve हो जाती है आपके इस सारे procedure में To be more clear मैं आपको दिखाना चाहूंगा के let's suppose आपका carry flag है let's suppose इसकी value है 0 और इसके साथ साथ आपका जो number है जिसको आप rotate right करवाना चाहा रहे हैं वो है 1011 1100 इस सुरत में let's suppose इसको 1 गर देते हैं चली है इसको आपने rrx करवाया इस number को whatever तो इसका result आया rrx करवायेंगे तो ये पूरे का पूरा number rotate right होगा इसकी ये एक bit जो one है ये carry bit में चली जाएगी carry flag में चली जाएगी और जो carry flag की value है वो msb पर आ जाएगी बाकि सारा number rotate right हो जाएगा rotate right वाला ही operation है लेकिन actually rotate right में जो lsb msb पर आ रहे थी उसकी जगा ये lsb carry flag में चली जाएगी और carry flag की value इस msb में आ जाएगी so ये उसी सूरत में होगा जब आपने s डाला होगा s यहाँ पर लिखा होगा अगर आप s नहीं लिखते हैं तो ये one carry flag में नहीं जाएगा और होगा ये के आपका जो नमबर है वो अगर आप multiple rrx अपलाए करते हैं तो वो same रहेगा याई आपके carry flag की value अपडेट नहीं हो रही तो ये पूरे का पूरा नमबर actually copy होता रहेगा याई ये change नहीं आएगा उसमें तो इसका result क्या होगा ये one carry flag में चला गया तो carry flag की value हो गई one और आपका जो नमबर है वो हो गया carry flag की value msp पर आगई zero बागी सारा number rotate right हो गया 1011 underscore 110 और ये आपका 8 bit का number complete हो गया इस तरह से ये rrx काम करते हैं तो अब इसका debugging mode on करते हैं और इसको देखते हैं कि क्या ये ऐसे ही काम कर रहा है कि बिस्मिल्लाइरक्म अर्षीम में में आ गया हम पहले move हुआ आपने देखाए abcd आ गया move top 7000 आ गया ldr के तरह बुरा number copy हो गया logical shift right with flags update कोई flag update नहीं हुआ flag update यहां पर आती है इस xpsr में यहां पर सारे flags available होते हैं और यहां पर आप देख सकते हैं nzc जिनके हमने बात की वह सारे यहां पर यह वी ओवरफ्लो का होता है और यह इन तीनों से हम familiar है कि यह क्या होते हैं सो देखें lsrs ने r2 में क्या change किया r0 से r2 में conversion r1 की आखरी byte होनी थी तो जो के 20 है तो 20 bits का shift होगा by 5 digits देखते हैं अभी हम है ldr पर तो r2 में आपका एक shifted version आ चुका है इसको देखें तो यह है क्या r2 r1 में sorry r0 में आपका 7 है 8th position पर और r2 में आपका 7 है 3rd position पर तो आपको पता है 8-5 is equal to 3 तो यह shift by 5 digits होगा यह 5 digits means 20 bits next r3 700 आप अब वही same result यह भी आपको पता है कि जो arithmetic shift right है वह उस वक्त MSBs पर 1 लाता है जब उसकी MSB originally 1 हो यहां पर चुके 1 नहीं है तो इसलिए same results आएंगे rotate right sorry rotate right नहीं बलके LSLS जन्हीं logical shift left तो logical shift left में क्या होगा कि आपका पूरे का पूरा number 5 digits से leftward shift हो जाएगा तो आपको जैसे पता है कि D R 0 में D first location पर है तो आप कहां चला गया 1 2 3 4 5 6 6th location पर चला गया यह नहीं 1 plus 5 is equal to 6 तो 6th location पर चला गया यह सही है यह D चला गया 5 digits पीछे और आपके जो यहां वाले डिजिट से यह आपका जो डी था डी चला गया 1 2 3 4 5 यह इस तरफ से रोटेट करके यहां पर आया वन डिजिट 2 डिजिट 3 डिजिट 4 डिजिट और 5 डिजिट इसी तरह C यहां पर था, B यहां पर था, 0 पर A यहां पर था, फिर 0, 0, 0 और यह 7 तो इस तरह आपका पूरे का पूरा नमबर एक्चली रोटेट बाइ 5 डिजिट तो डिजिट हो चुका है लास्ट इंग, रोटेट राइट एक्स्टेंडड तो इसको डिबग करना थोड़ा है क्योंकि एक बिट से शिफ्ट हो है फिर भी हम देख लेते हैं जो R 0 है वो है D, उसकी ली सिग्निफिकेंट डिजिट है D, जो के होता है आपके पास 10, 11, 12, 10 होता है A, 11 होता है B और जो है 13 होता है D, तो 13 को अगर आप 13 का कोड क्या होता है, 13 एक्छिली होता है 8 प्लस 4 प्लस 1, यानि 1101, तो 1101 को अगर आप शिफ्ट बाइ राइट करें, बाइ 1 बिट, तो यह बनता है 110, 110 is the code of 6, तो आपको नज़रा रहा है कि जो इसकी ली सिग्निफिकेंट इसका मतलब है कि rotate, right, extended को हमने सही समझ लिया है, so आज का lecture मैं यही conclude करना चाहूंगा, इसका जो last portion था, जो कि है example project, shifting our registers content to another register with shift instructions only, वो इससे अगले lecture में हम इंशाला कवर करेंगे, क्योंकि वो अलादा से एक program, बहुत चोटा, कम time लेगा, इंशाला, so you will enjoy it, thank you.